Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। तो आज हम Ganesh chaturthi के लिए भोग बना रहे हैं मोदक। चलिए इसे बना लेते हैं। ये paan modak है, ये बहुत ही टेस्टी बनता है, फ्लेवरफुल बनता है। इसको हमने पान डाल के बनाया है, जो फ्रेश पान के पत्ते होते हैं उसे। तो इस तरह से आप बनाएँगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा। तो चलिए बना लेते हैं। इसे बनाने के लिए हमने कुछ फ्रेश पत्ते लिए हैं पान के और कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं स्टफिंग के लिए। तो इसे हम पहले ग्राइंड करके रख लेते हैं पान के पत्तों को। तो इस तरह से पत्तों को हमने धो के पोंछ के ले लिया है और अब इसे हम छोटे छोटे पीस करके इसमें ग्राइंड कर लेंगे मिक्सी जार में। आप चाहें तो इसे चॉपर से चॉप करके भी डाल सकते हैं, लेकिन हमने इसको ग्राइंडर में ग्राइंड किया है। तो इस तरह से सारे पत्तों को हमें तोड़ के ले लेना है और ज़रूरत के अनुसार जितना ज़रूरत हो पानी पीसने के लिए वन स्पून या टू स्पून, बस उतना ही हमको पानी डालना है। ज़्यादा पानी नहीं डालना, नहीं बहुत पतला हो जाएगा। तो इस तरह से कुछ पत्ते हमने रख दिए हैं डेकोरेट के लिए। तो हमने एक स्पून पानी इसमें डाल दिया है और अब इसे हमने ग्राइंड कर लिया है। देखिए इस तरह से ये तैयार हो गया है। इसे साइड में रखेंगे और एक पैन चढ़ाएंगे, उसमें हम एक स्पून घी डालेंगे और इसे हम रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने से क्रंचीनेस बना रहेगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और सेल्फ लाइफ भी इसकी बढ़ जाती है, इसलिए हमने इसे रोस्ट कर लिया। इसमें हमने काजू, बादाम और किशमिश, अखरोट इतना ही डाला है। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स हों वो आप डाल सकते हैं चॉप करके छोटा-छोटा। तो ये हल्का सा रोस्ट हो गया है और अब इसमें हम डालेंगे फ्रेश नारियल। ये देखिए हाफ हमने एक नारियल का हाफ पीस हमने इसे फ्रेश जो है ग्रेट करके इसमें डाल दिया है। फ्रेश नारियल का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, इसलिए आप फ्रेश नारियल ही इसमें स्टफ़ करें। और इस तरह से हम इसे भून लेंगे। भून के इसको हल्का कलर चेंज हो गया है और अब इसमें हमने वन फोर्थ कप गुड़ डाल दिया है। गुड़ डालने से भी टेस्ट इसका बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास गुड़ हो तो हेल्दी भी होता है और टेस्टी भी होता है, तो आप गुड़ ही डालें, अदरवाइज़ आप चीनी भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए हमने भून के तैयार कर लिया है। अब इसे हम एक पैन में, एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो एक स्पून हमने इसमें इलायची कुटी हुई डाल दिया है। इलायची का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है, इसे ज़रूर डालें। तो इस तरह से देखिए हमने मिक्स कर लिया है और अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो इस तरह से एक प्लेट में निकाल लेंगे। जब ये हल्का ठंडा हो जाएगा तो इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। और ये देखिए एक गिलास हमने दूध डाल दिया। एक से डेढ़ गिलास दूध आप ले सकते हैं, बट हमने एक गिलास लिया है क्योंकि मलाई भी है तो एक गिलास दूध काफ़ी है। इसको इस तरह से खाली हमको चीनी मेल्ट होने के लिए और थोड़ा सा जो डेसिकेटेड कोकोनट डालेंगे उसके लिए चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए। तो अब इसके हम बॉल्स बना लेंगे। तो ये देखिए छोटे-छोटे बॉल इस तरह से आप बना लीजिए और इसे इस तरह से रख लीजिए। बॉल्स बना के रखे रहेंगे, स्टफिंग में आसानी रहेगी, नहीं तो फिर दिक्कत होगी, इसलिए इसे छोटे-छोटे बॉल्स बना के इस तरह से रख लीजिए। तो अब ये दूध बॉयल हो गया है और अब इसमें हम डाल देंगे जो डेसिकेटेड कोकोनट लिए हैं। ये हमने तीन सौ ग्राम लिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये एब्जॉर्ब कर लेगा, बस हमको उतना ही डालना है दूध जितने से हमारा डेसिकेटेड कोकोनट अच्छे से मिक्स हो जाए।
अब ये मिक्स हो गया अच्छे से। इस स्टेज पर हम इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से क्रीमी टेक्सचर आ जाएगा। तो एक कप हमने मिल्क पाउडर ले लिया है, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे चीनी। चीनी से टेस्ट बहुत अच्छा होगा, मीठा जितना ज़रूरत हो उतना ही डालिए आप। तो हम इसमें एक कप और आधा कप यानी डेढ़ कप हमने इसमें चीनी डाला है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी चीनी जब मेल्ट होगा तो थोड़ा पतला हो जाएगा। उसके बाद इसे हमको सुखा के सूखा करना है, चला के सूखा करना है। और अब इसमें हमने डाल दिया जो पान के पत्ते पीस के रखे थे वो, और कुछ बूंद हम इसमें फूड कलर डालेंगे क्योंकि इतने पत्तों से कलर नहीं आएगा। तो तीन से चार ड्रॉप हमने फूड कलर डाल दिया है। अब सबको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम आपको दिखाते हैं कितना अच्छा कलर आता है। ये डालने से फ्लेवर भी अच्छा आएगा पान के पत्ते का और कलर भी बहुत अच्छा आएगा। तो एक स्पून हम इसमें घी डाल दिए हैं, एक टेबल स्पून डालिए ताकि थोड़ा सा क्रीमी टेक्स टेक्सचर आ जाए इसमें। और इस तरह से हमको इसे पका लेना है। पैन छोड़ने तक हमें पकाना है, जब तक पैन अच्छे से नहीं छोड़ेगा जब तक हमें इसे पकाना है। आपको लगेगा कि ये अब बंध जाएगा, उस तरह से होगा तब आप इसे बंद करिएगा। तो ये देखिए कितना बढ़िया ये बन के तैयार हुआ है। और अब हम गैस बंद कर दिए हैं, इसे हम उतार लिए हैं। पैन छोड़ने लगा था तभी हमने उतारा है। अब ये ठंडा हो गया है, थोड़ी देर और ठंडा होगा फिर हम इसे बना के दिखाएंगे आपको। तो ये देखिए काफ़ी हद तक ये ठंडा हो गया और ये गोली बन रहा है, बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा हाथ में। अगर आपके हाथ में चिपकता है तो आप थोड़ी देर और पका लीजिए। तो इस तरह से सूखा बिल्कुल हो गया है और अब हम इसे बना लेते हैं। बिल्कुल पैन में नहीं चिपक रहा है, इतना सूखा होना चाहिए। अगर आपको गीला लगेगा तो आप इसे एक दो मिनट और पका लीजिएगा। इस तरह से हमने घी लगा लिया है मोदक मोल्ड में और अब इसे हम बना लेते हैं। पहले दोनों साइड हमको हल्का हल्का लगा देना है, फिर हमको कैसे बनाना है वो आपको दिखाएंगे। तो देखिए दोनों साइड पहले हम थोड़ा थोड़ा लगा देते हैं, उसके बाद बंद करेंगे और फिर किस तरह से फिल करना है इसको हम दिखाते हैं। इस तरह से दोनों साइड में लगा करके अच्छे से हमने बंद करके इसे अंदर में चिपका दिया है। अब इसके अंदर हम फिल कर लेंगे। इस तरह से आप बनाएंगे तो अंदर फिलिंग अच्छे से आ जाएगा। स्पेस बनाना पड़ता है फिलिंग के लिए, इसलिए इस तरह से आप बनाएं। और अब इसके ऊपर से हम ढक देंगे इससे, तो ये बिल्कुल कवर हो जाएगा और देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा। इस तरह से आप स्टफिंग भरेंगे तो बहुत अच्छा बनेगा। तो इसी तरह से हमको बना लेना है। अब हम खोल के आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए कितना सुंदर बना है, कितना अच्छा बना है। तो इसी तरह से आप बनाएं, कभी फेल नहीं होंगे। बहुत ही टेस्टी लगेगा, बहुत ही देखने में सुंदर लगेगा। देखिए कितना अच्छा बना है। तो इसे अब साइड में रख देते हैं, दूसरा एक और बना के दिखाते हैं। बहुत आसान है फ्रेंड्स, इस तरह से बनाएंगे तो आप आसानी से बना लेंगे और कोई भी बना सकता है, इसमें कुछ भी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। बस इस तरह से आप इसको बनाएं कि चिपके ना हाथ में, इसका ध्यान दें। अगर हाथ में चिपक रहा है तो आप थोड़ी देर और पका लीजिए।
अंदर में आपको स्पेस बनाना पड़ेगा, तभी आप इसमें फिल कर पाएंगे। इस तरह से आप चारों तरफ दबा दीजिए और उसके बाद फिर इसमें हम स्टफिंग भर के बंद कर देंगे। तो इस तरह से देखिए, अभी हम दूसरा भी खोल के आपको दिखाते हैं। देखिए कितना सुंदर बना है। तो इसी तरह से हमको बनाना है, इसी तरह से हम सारे बना लेंगे। ये देखिए डेसिकेटेड कोकोनट से कितना बढ़िया आपका मोदक बन के तैयार है। इन दिनों Ganesh chaturthi पे सभी कोई बनाता है। अगर किसी को नहीं आता है बनाने, इस तरह से बनाएगा तो बहुत आसानी से बना लेगा। तो इस तरह से देखिए हमने सारे बना लिए और बाकी के थोड़े हमने रख दिए हैं, उसे हम बाद में बनाएंगे। तो इसे हम सर्व करके आपको दिखा देते हैं। देखिए किस तरीके से ये काटने पे फिलिंग भरा हुआ है। तो इस तरह से आप इसे काटने के देखिए, इसी तरह से फिलिंग भरना है। तो रेसिपी ज़रा भी यूजफुल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और हमारे वीडियोज़ को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें। वीडियोज़ तो आप लोग देख लेते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ ऐसा ना करें। बहुत मेहनत से वीडियो बनता है, तो आपका एक लाइक एक शेयर हमारे लिए बहुत मायने रखता है, तो ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you friends.